हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10 study पर। आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे ह्यूमन ब्रेन के बारे में। इससे पहले मैंने कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन चैप्टर का दो पार्ट करा रखा है, जिसमें मैंने प्लांट के बारे में बता रखा है कि उसमें किस तरीके से नियंत्रण और समन्वय होता है, प्लांट्स हार्मोन के बारे में बता रखा है और तंत्रिका कोशिका के बारे में भी बता रखा है। ठीक है, देखिए मैंने पिछले क्लास में बताया था कि जो तंत्रिका तंत्र होता है वह तीन चीज़ों का सम्मिलित रूप है, जिसमें मैंने बताया था एक था तंत्रिका कोशिका, एक था मेरुरज्जु और दूसरा क्या था, मस्तिष्क, तीसरा। ठीक है, तो तंत्रिका कोशिका मैंने ऑलरेडी बता रखा है। ठीक है, मेरुरज्जु जो है वह क्या है, मस्तिष्क का ये जो पार्ट नज़र आ रहा है इसको हम लोग मेरुरज्जु बोलते हैं, जिसमें बहुत सारे छोटे छोटे धागे के जैसी संरचना होती है, जो क्या करता है, नियंत्रण और समन्वय में मदद करता है और सूचनाओं का आदान प्रदान कराता है। ठीक है, मेरुरज्जु के बारे में आप इतना याद रख सकते हैं। आज हम लोगों का मेन फोकस है ह्यूमन ब्रेन पर, कि ब्रेन से रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, चाहे वह बोर्ड के एग्जामिनेशन में हो या फिर जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस होते हैं, उसमें जो भी ब्रेन से रिलेटेड, मस्तिष्क से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो सारा हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लें मानव मस्तिष्क। मानव मस्तिष्क है क्या? अगर आपसे कोई क्वेश्चन करे कि मानव मस्तिष्क है क्या, तो याद रखिएगा मानव मस्तिष्क जो है हमारे शरीर का बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है जो नियंत्रण और समन्वय में मदद करता है। याद रहेगा, मस्तिष्क क्या है, मानव शरीर का बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है जो कि नियंत्रण और समन्वय में मदद करता है। ठीक है, मानव मस्तिष्क का भार भी कभी-कभी पूछ लेता है कि भार कितना होता है, तो याद रखिएगा इसका जो भार होता है वह लगभग 1400 ग्राम के करीब होता है। ठीक है, याद रहेगा कितना, चौदह सौ के चौदह सौ ग्राम के करीब क्या होता है, मानव मस्तिष्क का भार होता है। कभी कभार ऑप्शन में आपका 1350 ग्राम भी रह सकता है, 1450 ग्राम भी रह सकता है, तो आप लोग एवरेज उसमें ऑप्शन के हिसाब से देखिएगा और जो एवरेज लगे उस पर टेक आउट कीजिएगा। ठीक है, तो क्या है, मस्तिष्क का भार कितना होता है, 1400 ग्राम होता है। अब देखिए ह्यूमन ब्रेन जो है, ह्यूमन ब्रेन एक हड्डी के ढांचे में बंद रहता है, जिसको हम लोग खोपड़ी बोलते हैं।
इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं? क्रेनियम कहते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन इस तरीके से पूछ सकता है कि ये जो मानव का मस्तिष्क है, ये जो इंटरनल पार्ट है, यह किसके अंदर बंद रहता है? तो एक हड्डी का खोखला भाग होता है और उस हड्डी के पार्ट को क्या बोलते हैं हम लोग? क्रेनियम कहते हैं। ठीक है, हड्डी से याद आई, हड्डी किसका बना होता है? कैल्शियम फॉस्फेट का बना होता है, ये भी याद रखिएगा। ठीक है, तो इतना पॉइंट आपको मस्तिष्क के बारे में समझना जरूरी था। अब देखिए, जब ये मस्तिष्क क्रेनियम के अंदर बंद रहता है तो मस्तिष्क का जो पार्ट है, मस्तिष्क का जो सबसे बाहरी पार्ट है, जो झिल्ली है, है ना, उसमें तीन लेयर पाए जाते हैं। ठीक है, मस्तिष्क जो झिल्ली से घिरा होता है वह तीन लेयर का बना होता है। उन तीनों लेयरों के नाम आपको याद रखना है। क्या है? ड्यूरामेटर है, आर्केनाइट है और पायामीटर है। ठीक है, और इन्हीं तीनों लेयरों के सम्मिलित रूप से हम लोग क्या बोलते हैं? मेनिनजीज बोलते हैं। ड्यूरामेटर, आर्केनाइट और पायामीटर तीनों को सम्मिलित रूप से क्या कहते हैं? मेनिनजीज कहते हैं। कभी कभार आप लोगों ने सुना होगा एक रोग का नाम, मेनिनजाइटिस रोग। तो मेनिनजाइटिस क्या है? तो कभी कभार मेनिनजीज में, है ना, सूजन आ जाता है, और जब मेनिनजीज में सूजन आ जाता है तो इसी रोग को हम लोग किस नाम से जानते हैं? मेनिनजाइटिस रोग के नाम से जानते हैं। ठीक है, याद रहेगा। मानव मस्तिष्क का जो ऊपरी पार्ट होता है वह तीन लेयरों का बना होता है। ठीक है, तीनों लेयरों को सम्मिलित रूप से मेनिंजीज कहते हैं। वह लेयर कौन सा है? ड्यूरामेटर, आर्केनाइट और पायामीटर। अब देखिए, ये जो तीनों लेयर है, तीनों लेयर के मध्य में, या ऐसे कह लें मेनिंजीज के मध्य में क्या होता है, एक लिक्विड भरा होता है, द्रव भरा होता है, जो क्या कराता है, मस्तिष्क को जितने भी बाहरी आघात होते हैं, चोट होते हैं, उनसे सुरक्षा प्रदान करने का काम करता है। तो उस द्रव का नाम क्या है? तो उस द्रव का नाम है सेरिब्रोस्पाइनल द्रव। क्या नाम है? सेरिब्रोस्पाइनल द्रव नाम है उसका, जो कि मेनिंजीज में स्टोर रहता है और मस्तिष्क को जितने भी बाहरी आघात होते हैं, बाहरी चोट होते हैं, उनसे क्या करता है, सुरक्षा प्रदान करता है। ठीक है, समझ में आ गया। चलिए अब हम लोग आगे बात करते हैं कि मस्तिष्क जो है, मानव मस्तिष्क, इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। कौन कौन से पार्ट? तो एक है अग्र मस्तिष्क, एक है मध्य मस्तिष्क और एक है पश्च मस्तिष्क। आप यहाँ पर डायग्राम देख रहे होंगे, ये वाला जो आपका एरिया नज़र आ रहा है, ठीक है, ये वाला एरिया, इस एरिया को हम लोग अग्र मस्तिष्क के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? अग्र मस्तिष्क के नाम से जानते हैं। और इस, ठीक है, चलिए अब ये इतना वाला एरिया देख रहे होंगे आप, ये जो एरिया आपको नज़र आ रहा है, ये एरिया को मध्य मस्तिष्क बोलते हैं। और ये वाला जो एरिया आपका बच रहा है, इस एरिया को पश्च मस्तिष्क के नाम से जानते हैं। तो जनरली मानव मस्तिष्क को, मस्तिष्क के कितने भाग? तीन भाग। कौन कौन सा? अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। अब हम लोग बात कर लेते हैं अग्र मस्तिष्क के बारे में। ठीक है, तो देखिए अग्र मस्तिष्क जो होता है इसको तीन भाग में डिवाइड किया गया है।
जिसमें है आपका सेरिब्रम, ठीक है, डायनसेफेलॉन और घ्राणपिंड, ठीक है। इसको याद रखिएगा, एक होता है सेरिब्रम और एक होता है सेरिबेलम, तो दोनों में कंफ्यूज नहीं करना है। सेरिब्रम जो है वह अग्र मस्तिष्क का भाग है और देखिए यहाँ पर सेरिबेलम जो है वह पश्च मस्तिष्क का भाग है। तो कभी कभार कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए ऑप्शन में यह भी दे दिया जाएगा, तो उस समय कंफ्यूज नहीं करनी है, ठीक है। अग्र मस्तिष्क के कौन कौन से भाग हो गए? सेरिब्रम, डायनसेफेलॉन और घ्राणपिंड। अब देखिए सेरिब्रम जो है हमारे मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है, ठीक है। ये जो हमारा मस्तिष्क है, ठीक है, उसका सबसे बड़ा भाग कौन होता है? सेरिब्रम। लगभग तीन चौथाई भाग जो होता है वो आपका सेरिब्रम का ही होता है। उसके बाद आपके जितने भी पश्च मस्तिष्क या मध्य मस्तिष्क या उनसे रिलेटेड जो पार्ट्स होते हैं वो आते हैं मात्र एक चौथाई में, ठीक है। बाद बाकी आपका जो तीन चौथाई होता है वो आपका कौन सा होता है? आपका सेरिब्रम होता है, जो कि मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है, ठीक है। अब देखिए सेरिब्रम का काम क्या है, तो सेरिब्रम जो है, सेरिब्रम का सबसे मेन काम क्या है? याददाश्त बनाए रखना और इससे भी ज़्यादा ऐच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण करना। अब देखिए ऐच्छिक क्रिया का मतलब क्या होता है? देखिए क्रियाएं दो तरीके के, एक ऐच्छिक और एक अनैच्छिक। एक यांत्रिक भी होता है लेकिन हम उसको डिस्कस नहीं करेंगे। तो देखिए ऐच्छिक क्रिया का मतलब होता है वैसा क्रिया जो हमारे इच्छा के अनुरूप हो, ऐच्छिक क्रिया कहलाएगा। और जो क्रिया हमारे इच्छा के अनुसार नहीं होता है, जैसे हमारे शरीर में बहुत सारे ऐसी क्रियाएं होती हैं जैसे कि श्वसन, हृदय का धड़कन, यानी हृदय जो धड़कता है वो, ये हमारे इच्छा के अधीन नहीं है। हम चाहें अगर धड़कन को रोकना तो भी हम चाहें तो नहीं रोक सकते हैं, ठीक है। इसका जब रुकना होगा रुक जाएगा, लेकिन हम कितना भी कोशिश कर लें ये नहीं रुकेगा, यानी हमारी ये इच्छा के अधीन नहीं है। तो जो इच्छा के अधीन होता है उसे ऐच्छिक बोलते हैं, जो इच्छा के अधीन नहीं होता है उसे अनैच्छिक कहते हैं। तो हमारा जो सेरिब्रम है वह ऐच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण करता है, ठीक है। यानी हम जैसे किसी भी चीज़ को, जैसे हम मार्कर को हाथ में पकड़े हुए, ये हमारी इच्छा के अनुसार है, तो ये किसका, किसके द्वारा नियंत्रित किया जा रहा है? तो ये नियंत्रित किया जा रहा है सेरिब्रम के द्वारा। ओके, समझ में आ गया। चलिए अब हम लोग आते हैं डायनसेफेलॉन पर। डायनसेफेलॉन जो है इसको भी दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, एक तो आपका आता है हाइपोथैलेमस और एक आता है थैलेमस, ठीक है। दोनों का काम लगभग बराबर है, लेकिन फिर भी इसको हम लोग देख लेते हैं। हाइपोथैलेमस जो है ये किसका काम, क्या, कौन सा काम कराता है? तो भूख, प्यास और ताप को नियंत्रित करने का काम करता है। हमें जो कभी भूख का आभास होता है, ठीक है, प्यास लगता है, या फिर डिफरेंट टाइप के टेम्परेचर का आभास होता है, ठंडा गर्म, ये सभी टेम्परेचर, भूख, प्यास, इन सभी चीज़ों का नियंत्रण कौन करता है? तो ये, ये करता है हाइपोथैलेमस या कह लें डायनसेफेलॉन, ठीक है। हाइपोथैलेमस के साथ साथ एक और पार्ट होता है डायनसेफेलॉन का जिसको थैलेमस बोलते हैं, और यह भी टेम्परेचर को ही क्या करता है, आ, हमें बताता है कि टेम्परेचर, मतलब आभास दिलाता है टेम्परेचर का, ठीक है। चलिए, तो अग्र मस्तिष्क से रिलेटेड सारा पॉइंट आप लोगों को समझ में आ गया हो। अग्र मस्तिष्क को प्रमस्तिष्क, सेरिब्रम को प्रमस्तिष्क भी बोलते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग आते हैं सेकेंड मध्य मस्तिष्क पर।
ठीक है, मध्य मस्तिष्क का उतना ज़्यादा एग्जामिनेशन में से नहीं पूछा जाता, लेकिन फिर भी याद रखिएगा मध्य मस्तिष्क के भी दो पार्ट, एक सेरिब्रल और एक होता है कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना। देखिए ये जो पार्ट है ये याद रखिएगा, कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में जब आप जाएंगे तो उसमें आपसे इन सभी चीज़ों के बारे में पूछ लिया जाएगा कि कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना जो है वह किस कौन से मस्तिष्क का भाग है, या सेरिब्रल या फिर सेरिब्रम या फिर सेरिबेलम किसका भाग है। तो याद रखिएगा तीनों नाम मिलता जुलता है तो प्रॉब्लम हो सकता है एग्जाम में। तो सेरिब्रम अग्र मस्तिष्क, सेरिब्रल मध्य मस्तिष्क, सेरिबेलम पश्च मस्तिष्क, तो नाम आप लोगों को याद रखना चाहिए। ठीक है, तो सेरिब्रल और कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना जो है वह मध्य मस्तिष्क का भाग है। और इसका काम क्या है, तो हम जितनी भी चीज़ों को देखते हैं, सुनते हैं, यानी कह लें सुनने और देखने जैसी क्रियाओं का जो नियंत्रण होता है वह किसके द्वारा होता है, तो वो आपका होता है मध्य मस्तिष्क के द्वारा, यानी कह लें सेरिब्रल और कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना के सम्मिलित रूप से। ठीक है, तो याद रहेगा देखने और सुनने जैसी क्रियाओं का नियंत्रण किसके द्वारा होता है, मध्य मस्तिष्क के द्वारा होता है। चलिए अब हम लोग आते हैं लास्ट पश्च मस्तिष्क के तरफ। देखिए पश्च मस्तिष्क को भी तीन भाग में डिवाइड किया गया है, एक सेरिबेलम, दूसरा मेडुला ऑब्लांगेटा और तीसरा पॉन्स वेरोलाई। ठीक है, मैंने जब आ, पिछला वीडियो बताया था आप लोगों का, उसमें एक बताया था किडनी वाला जो बताया था उत्सर्जन वाले चैप्टर में, उसमें मैंने कहा था मेडुला, याद होगा कि किडनी के ऊपर एक अधिवृक्क पाया जाता है और उसका जो एक पार्ट होता है मेडुला। ठीक है, तो वो मेडुला और ये मेडुला दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, याद रखिएगा। ठीक है, मेडुला कहेगा तो अधिवृक्क का पार्ट और मेडुला ऑब्लांगेटा कहेगा तो पश्च मस्तिष्क या मस्तिष्क का पार्ट। ठीक है, तो पश्च मस्तिष्क को भी तीन भाग में, एक तो सेरिबेलम, मेडुला ऑब्लांगेटा और पॉन्स वेरोलाई। अब तीनों का काम देख लेते हैं। सेरिबेलम का काम क्या है, तो शरीर का जो संतुलन बनाना होता है, शरीर जो संतुलन बनाए रखता है, इसके लिए कौन जिम्मेदार है, सेरिबेलम। यानी कह लें जब हमारा जो शरीर है, हमारे शरीर का जो संतुलन बना रहता है, यह किसके वजह से, पश्च मस्तिष्क का जो सेरिबेलम है इसके वजह से। यानी संतुलन को नियंत्रित करने का काम कौन करता है, सेरिबेलम करता है। ठीक है, अभी मैंने एक चीज़ कहा था कि जो जितने भी ऐच्छिक क्रियाएं होती हैं उसका नियंत्रण कौन करता है, सेरिब्रम करता है। अब बात आता है ऐच्छिक क्रिया का नियंत्रण तो सेरिब्रम करता है, लेकिन अनैच्छिक क्रिया का नियंत्रण कौन करेगा, तो अनैच्छिक क्रिया का नियंत्रण आपका करेगा मेडुला ऑब्लांगेटा। क्या करेगा, मेडुला ऑब्लांगेटा। अब ये अनैच्छिक क्रिया जैसे आ, श्वसन दर हो गया, मैंने लिखा ही होगा, श्वसन दर, हृदय की धड़कन, ठीक है, या फिर गर्भाशय, इन सभी चीज़ों में, या फिर आंतरिक जो पाचन वगैरह क्रियाएं होती है, इन सभी चीज़, ये जो सारा चीज़ है, ये सारा क्या है, अनैच्छिक क्रिया है। ठीक है, तो इन सभी चीज़ों का नियंत्रण किसके माध्यम से होता है, मेडुला ऑब्लांगेटा के माध्यम से होता है। तो याद रखेंगे मेडुला ऑब्लांगेटा जो है जनरली अनैच्छिक क्रिया का नियंत्रण करता है।
नेक्स्ट आपका लास्ट है पोन्स वेरोलाई। पोन्स वेरोलाई है जो वो किसका नियंत्रण करता है? आंसू और लार का, ठीक है। हमारे आंखों से जो आंसू आता है या मुख से जो लार ग्रंथि से जो लार स्रावित होता है, उन सभी चीज़ों का नियंत्रण कौन करता है? आपका पोन्स वेरोलाई करता है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये सारा पॉइंट आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो चलिए, अगर ये सारा पॉइंट आप लोगों को समझ में आ गया होगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। एक दो बार इस वीडियो को आप देखेंगे तो इसमें जितने भी पॉइंट दिए गए हैं वो सारा चीज़ आप लोगों को समझ में आ जाएगा, ठीक है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए अग्र मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क का है, ठीक है। इससे बहुत सारे एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इसको याद रखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।